31 दिसंबर से 2 सितंबर तक भारतीय जनता पार्टी बस्तर में ChintanShivir आयोजित कर रही है। पहले दिन भाजपा के राष्ट्रीय संयुक्त सचिव शिव प्रकाश, छत्तीसगढ़ प्रभारी डी पुरंदेश्वरी और सह प्रभारी नितिन नवीन व संगठन महामंत्री बी.एल संतोष बैठकों में शामिल हुए। प्रदेश भाजपा से पूर्व सीएम डॉक्टर रमन सिंह, नेता प्रतिपक्ष धरमलाल कौशिक, पार्टी के अध्यक्ष विष्णुदेव साय नजर आए। दिन भर पार्टी के नेता अपनी सियासी रणनीतियों पर चर्चा करते दिखे। कुछ के दिलचस्प और कुछ के सियासी पारे में गर्मी बढ़ाने वाले बयान सामने आए। बैठक के लिए बस्तर संभाग के शहर जगदलपुर के सबसे बड़े एक होटल को चुना गया है। बैठक में शामिल हुए प्रदेश में बड़े आदिवासी नेता माने जाने वाले डॉक्टर नंद कुमार साय ने पिछली हार को लेकर बयान दिया। उन्होंने कहा कि हमें इस बात पर मंथन करना चाहिए कि ऐसी स्थिति क्यों हुई। हम 15 साल सरकार चलाने के बाद 15 सीट पर क्यों नहीं आ पाए, बीजेपी की लगातार हार क्यों हुई। इन कारणों पर चर्चा के बाद ही आगे की रणनीति बन सकती है। दिन भर चलती रही तमाम तरह की सियासी चर्चा के बाद रात के वक्त प्रदेश प्रभारी डी पुरंदेश्वरी स्थानीय नेताओं के साथ डिनर करती हुई नजर आई। आमतौर पर इससे पहले रायपुर में रुकने के दौरान वो कुछ चुनिंदा बड़े नेताओं के घर पर भोज पर शामिल होती रही। ये पहला मौका था जब वो स्थानीय नेताओं के साथ सार्वजनिक तौर पर डिनर टेबल शेयर कर रही थी। बस्तर में बीजेपी का ChintanShivir का आज दूसरा दिन है। आज राष्ट्रीय संगठन मंत्री के साथ मिशन 2023 को लेकर रणनीति एवं 29 आदिवासी सीटों पर बीजेपी का फोकस को लेकर चर्चा की जाएगी।